Hello everyone, welcome to trending economics. तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Demat Account क्या होते हैं, ठीक है। तो देखिए, डीमैट का Full form होता है डीमैटरियलाइजेशन। अब देखिए, मटेरियलाइजेशन का मतलब क्या होता है? भौतिक। जैसे बुक आपके पास एक भौतिक रूप में है, ठीक है, तो हार्ड कॉपी में उसको आप पलट सकते हैं पेज वगैरह, लेकिन वही बुक आप देखते हैं कभी-कभी इमेज होती है, ठीक, क्या उसको उसके पेज पलट सकते हैं? नहीं, क्योंकि वो क्या होती है, ऑनलाइन होती है, ठीक है। तो इसी तरह डीमटेरियलाइजेशन क्या होता है, आपका एक ऑनलाइन अकाउंट होता है स्टॉक मार्केट में शेयर्स को खरीदने के लिए, ठीक है। शेयर्स जब खरीदते हैं तो उसमें आ जाते हैं Demat Account में। तो आइए पढ़ते हैं क्या होता है। देखिए, एक Demat Account भी हमारे बैंक की तरह ही होता है, ठीक है, बैंक की तरह हमारे अकाउंट होता है ये। Demat Account में हम shares, bonds, government securities, mutual funds आदि को खरीद कर ऑनलाइन रख सकते हैं, ठीक है। अगर आप Share Market में निवेश करना चाहते हैं तो आपको यह पता होना चाहिए कि आपके पास इसके लिए Demat Account होना ही चाहिए, वरना शेयर्स को खरीद या बेच नहीं सकते हैं, ठीक है। शेयर को आप खरीद कर अपने Demat Account में नहीं रख सकते हैं, ठीक। तो आपको Demat Account खुलवाना ही होगा, तभी आप ऐसा कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगली वीडियो में हम देखेंगे ट्रेडिंग अकाउंट क्या होता है।